Madhya Pradesh विधानसभा चुनावों से पहले सोनिया गांधी के विदेशी मूल का विवाद फिर खड़ा हो गया है। इस बार Rahul Gandhi को लेकर यह मुद्दा उठाया गया है। अपने विवादित बयानों के कारण अक्सर चर्चा में रहने वाली BJP सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने एक बार फिर ऐसा बयान दिया है। तो क्या कहा है प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने, देखते हैं ये रिपोर्ट। Rahul Gandhi पर BJP सांसद ने निशाना साधा है। आपको बता दें कि ब्रिटेन में Rahul Gandhi के बयानों पर BJP ने लगातार सवाल किए हैं। कई BJP नेताओं ने Rahul Gandhi की आलोचना की और उन्हें देश विरोधी बताया, लेकिन भोपाल की सांसद प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने तो Rahul Gandhi की देशभक्ति पर ही सवाल खड़ा कर दिया। भोपाल के हिरदाराम नगर रेलवे स्टेशन पर भोपाल दाहोद ट्रेन को हरी झंडी दिखाने पहुंची प्रज्ञा सिंह ठाकुर ने कहा कि विदेशी महिला से उत्पन्न पुत्र देशभक्त नहीं हो सकता। इस बात को Rahul Gandhi ने साबित कर दिया है। उन्होंने ये भी कहा कि राहुल को देश से निकाल कर फेंक देना चाहिए। मीडिया से मुखातिब BJP सांसद ने संसद को बाधित करने का आरोप भी कांग्रेस पर मढ़ते हुए कहा कि संसद में कार्य अच्छा हो रहा है, सब कुछ अच्छा है, लेकिन कांग्रेसी लोग सरकार चलाने नहीं दे रहे, संसद चलने नहीं दे रहे। उनका प्रयास है कि अगर संसद चली तो कार्य ज्यादा होंगे, कार्य ज्यादा होंगे तो कांग्रेस का अस्तित्व बचेगा ही नहीं। BJP सांसद का यह बयान बता रहा है कि ब्रिटेन में Rahul Gandhi की कही बातों का कोई सटीक जवाब BJP नहीं दे पा रही है। तो अब Rahul Gandhi की देशभक्ति पर सवाल उठाकर उन्हें गलत साबित किया जा रहा है। प्रज्ञा सिंह ठाकुर से पहले शिवराज सिंह चौहान, किरण रिजिजू, अनुराग ठाकुर जैसे कई BJP नेताओं ने राहुल के बयानों की निंदा की, लेकिन संसद में विपक्ष की आवाज को खामोश करने का जो इल्जाम राहुल ने लगाया उस पर कोई जवाब BJP नहीं दे पा रही है। ये सब BJP में राहुल के खौफ को दिखा रहा है। Madhya Pradesh के लिए ये चुनावी साल भी है, जहां इस बार BJP के जीतने पर संशय है। पिछली बार तो कांग्रेस की जीत के बाद ऑपरेशन लोटस चलाकर BJP ने सत्ता हत्या ली, लेकिन अब यही दांव शायद काम न आए। इसलिए अब Rahul Gandhi को निशाने पर लेकर कांग्रेस को कमजोर करने की कोशिश BJP कर रही है, लेकिन कांग्रेस भी अब चुप नहीं बैठ रही है। देखना होगा कि प्रज्ञा सिंह ठाकुर के बयान पर राजनीतिक फायदा किसे होता है और नुकसान में कौन रहता है। db live ki report.